अच्छे बताईए चर्चा हो रही है स्मृति रानी वर्सेज राहूल गांदी का मुकाबला होगा कैसा होगा यह मुकाबला कुछ कहा नहीं जा सकता है जमीनी हक्षिकों तो देखा जाए तो विकासकार कुछ भी नहीं हुआ यह आप खड़ी है गाउं में यह पालपुर गा स्मृति रानी ने तो यहां घर बना लिया है तो उनके यहां घर बनाने से कुछ बदला है स्मृति रानी वर्सेज राहूल गांदी हो सकता है अगर ऐसा हुआ तो कौन किस पर भारी पड़ेगा अभी परजन टाइम तो स्मृति रानी है क्या काम किया है Smriti Rani ने अन है मेटि में जो उनका नाम ज्यादा ले रहे हैं लोग को जगा जगा दोड़े कर रही है और गाउन में सबसे मुलाकाद कर रही है राहूल गांदी को आना चाहिए अन है अन चाहिए इसलिए सब काम पीशे हो चुका है जो नहीं आया है क्या नाम है आपका ददा दोस्त मुहम्मद राहूल गांधी के आने की चर्चा हो रहे हैं आपर राहूल गांधी को आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए राहूल गांधी आएंगे पत्ता साफ हो जाएगा उनका बहुत अच्छा काम किया है बहुत अच्छा काम देखिया मेटी के लोग सटायर मारने भी में भी पीछे नहीं अट रहे हैं ऐसा क्या काम नहीं किया स्मृति रानी ने वो तो गूम-गूम के सब को बता रही है यहां पानी भरा रहता है यहां इतना अतना पानी सभी से पूछ लो आप कोई देखने वाला नहीं है यहां और आती जाती रहती है और आपका नाम किया भी इम्रान प्रिशानी हो रही है जंता को बेरोजगारी और महेंगाई पर बात होनी चाहिए प्रिशानी हो लेकिन उसको बेरोजगारी देखना चाहिए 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 जो कोई हो अच्छी कि मार्किट में आई थुड़ा सा और आगे की तरफ बढ़ते हैं और लोगों से जानते हैं कि यहां की जंता आखिर क्या सोच रही है नदा क्या नाम है वही दैवन बड़िया मेठी की चर्चा हो रही है कि सुर्थी राणी तो यहां आगे अब राहूर कांदी आएंगे कि नहीं आएंगा हुए नहीं कि नहीं होś अफॉंट रानी का किये कुछ नहीं कि क्या किया है इसमें तो घर बना लिया कैरी यहीं रहेंगे लोगों से बात्चीत करेंगे लोगों कि अपने लिए बना लिए दूते पबलिक के लिए क्या किया कुछ नहीं किया अब राहूल गांदी से मुकाबला होगा और राहूल गांदी से कैसा मुकाबला होगा यह तो आ और झाने से यहां से लड़ने चाहिए चुनाब की नहीं लड़ने चाहिए गोल के बताओ देनज अधाई जीतेग़ यहां से इस्पृती रानी जीतेंगी जिन्हें पैचान भी नहीं कि राहूल आप जो ना से बापा ना पन बच्चे उखाव बताई हूं